नौर्थ कोरिया के सनकी ताना शाह किम जॉंग उन अक्सर अपनी अजीब हरकतों को लेकर चर्चा में रहते हैं लेकिन अब किम जॉंग उनके सैनिक की एक अजीब फोटो सोशल मीडिया पर वारल हो रही है इस सैनिक ने अपनी ड्रेस की जगह एक अलग सी पोशाक पहनी हुई है जिसे देखकर लोग इस सैनिक को अलग अलग नाम दे रहे हैं कोई इसे अमेरिकन सुपर कॉप बता रहा है तो कोई इसे रॉकेट मैन बोल रहा है दरसल किम जोंगुन ने अपने सैनिकों के साथ एक फोटो खिंचवाई थी लेकिन इस फोटो में सैनिकों के बीच एक सैनिक अपनी ड्रेस की जगह एक अजीब सी पोशाक पहने खड़ा है इस सैनिक ने सुपर टाइट नीले रंग की पोशाक पहनी हुई है जो इस फोटो में बिल्कुल ही अलग से चमक रही है और सभी का ध्यान अपनी और खीज रही है जैसे ये फोटो सोशल मीडिया पर सामने आई लोग इस से देखकर अलग-अलग कॉमेंट्स करने लगे किसी ने इस शक्स को सुपर हीरो कहा तो किसी ने कोरिया का इसे कैप्टन बता दिया कुछ लोगों ने तो इसे अमेरिकी सुपर हीरो भी बता दिया वही निउस एजेंसी एपी के हिसाब से ये शक्स लगभग 30 सैनिको के ग्रुप में शामिल था जिनोंने हत्यार प्रनालियों की एक प्रदर्शनी के दोरान नेता किम जोंग उनके साथ फोटो किचवाई थी लेकिन बाकी सैनिकों ने अपनी वर्दी पहनी हुई थी लेकिन ये शक्स सबसे अलग नज़र आ रहा था एजनसी के हिसाब से नौर्ट कोरिया की मीडिया ने इस व्यक्ति की पहचान उजागर नहीं की है लेकिन मॉनेटरी में मिडल बरी इंस्टिट ओफ इंटरनाशनल स्टडीज के एक विशेश शक्य जेफरी लुइस ने ट्वीट करके एक अनुमान लगाया है जेफरी लुइस ने लिखा है कि ऐसा लगता है कि वो पेराशुटिस्ट है आपको बता दें हाल ही में किम जॉंग उनने नौर्थ कोरिया की अंतर महा द्वीपिय बैलिस्टिक मिसाइलों समेथ कई तरह के हतियारों के बगल में खड़े होकर पोस देते हुए दिखाई दिये थे उन्होंने नौर्थ कोरिया की सबसे बड़ी मिसाइलों के साथ खड़े ओकर ये घोशना की कि वो केवल आत्मरक्षा में अपनी सेना बढ़ा रहा है ना कि यूद्ध शुरू करने के लिए हालांके इस बात में कितनी सचाई है अब ये तो किम जोंगों ही जानते हैं इस खबर को लेकर क्या है आपकी राय कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिखकर बताएं साथ ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सबस्क्राइब करें टीवी नाइन भारत व हमने की गलती फिर एक बार कोरोना ने किया दोबार अप रहा मास्क दो गजदूरी करें अपनी सुरक्षा पूरी कोरोना टीका हम सब को लगाना है मिलकर साथ समस्दारी से कोरोना को हराना है